Hello dear students, welcome back to the Sankalp series of NTSE. इस सीरीज़ के अंदर हम बात कर रहे थे प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस की, अलग-अलग स्टेट्स के अंदर जो NTSE stage 1 stage 2 में पूछे गए क्वेश्चंस हैं इकोनॉमिक्स से रिलेटेड। अभी हाल फिलहाल हम उन्हीं को संकल्प सीरीज़ में पूछ रहे हैं, अभी मतलब एक्सप्लेन कर रहे हैं, डिस्कस कर रहे हैं। ऑलरेडी हमने पहले जब संकल्प सीरीज़ के 1, 2 एंड 3 लेक्चर्स अगर आप देखेंगे तो that is related to history. उसके बाद में 4, 5, 6, 7 जो रिलेटेड है, I think 7 तो यही होने वाला है, तो ये रिलेटेड है बेटा आपके इकोनॉमिक्स से, ठीक है। आगे भी ऐसे ही हम सारे क्वेश्चंस को रिवाइज करेंगे और सारे सब्जेक्ट में ही चल रहा है। ओके, सो हमने अब तक बहुत सारे क्वेश्चंस डिस्कस कर लिए हैं और इसको और आगे कंटिन्यू करते हैं। 2018 तक के सारे क्वेश्चन जो हमने डिस्कस कर लिए थे, आज हम बात करते हैं 2018 के बाद की, मतलब 19 से, अ, 19 के आसपास जो क्वेश्चंस हमने देखने हैं उनको। Okay, so shall we start. तो I think 2019 starting हो रही है आपके यहाँ से। ओके, ये वाला 2019 क्वेश्चन नंबर 116, अच्छा क्वेश्चन है। देखिए क्या पूछ रहा है, इसने बोला है कि नोबेल प्राइज, आप याद करें ये वाला जो क्वेश्चन है नोबेल प्राइज से रिलेटेड कई बार ऊपर भी हमने देखा कि हर साल रिपीट हुआ है, ठीक है। कभी किसी स्टेट में पूछ लेते हैं, कभी किसी स्टेट में पूछ लेते हैं। तो एनटीएसई के अंदर ये तो तय हो गया कि एक नोबेल प्राइज से रिलेटेड क्वेश्चन आ सकता है। अगर मैं इकोनॉमिक्स के सेक्शन में बात कर रहा हूँ तो अगर किसी पर्सन ने इकोनॉमिक्स में कोई, अ, प्राइज जीता होगा तो वो पूछा जाएगा। अगर साइंस का है तो साइंस में पूछा जा सकता है। ओके, और जैसे कोई आप देखिएगा नोबेल प्राइज दिए जाते हैं 6 फील्ड में, उसमें से इकोनॉमिक्स एक है, और क्योंकि अभी हम इकोनॉमिक्स पढ़ रहे हैं तो ये क्वेश्चन बार बार रिपीट हो रहा है। इसका हिंट यही होगा कि अल्टीमेटली एक नोबेल प्राइज से रिलेटेड क्वेश्चन आ सकता है किसी भी स्टेट में, तो आप पढ़ के ज़रूर जाइएगा, इसमें से क्वेश्चन बन सकता है। अब इसने पूछा 2018 के अंदर इनमें से कौन से वो पर्सन थे जिन्हें नोबेल प्राइज दिया गया। अब देखो यार, हमने ऑलरेडी इससे रिलेटेड क्वेश्चन एक पढ़ा, ठीक है, उसके अंदर हमने पढ़ा था, जैसे अमर्त्य सेन के बारे में बात करें तो ये जो व्यक्ति थे इन्हें 1998 के अंदर नोबेल प्राइज दिया गया था। अब इसने पूछा है कि रिसेंट ईयर में किसको मिला है, 2018 में किसको मिला है। देखो ये सेम ईयर की बात कर रहा है, ये 2019 में पूछा गया क्वेश्चन है। इसका मतलब क्या है, उस टाइम के लिए तो बहुत ही रिसेंट मुद्दा था। अगर मैं इसको डायरेक्टली बता दूं तो देखो यहाँ पे अमर्त्य सेन का हो गया 1998, ओके 1998। फिर रिचर्ड थालेर, जो रिचर्ड थालेर है that, uh, he has won in सेवनटीन आई थिंक सेवनटीन में इनको मिला था, इन्हें मिला था 2018 में इन दोनों को, और इन्हें <clears throat> मिला था 2016 में, सॉरी 2016 में। तो विलियम एच हॉर्डस या पॉल पॉल एम रोमर, ये जो व्यक्ति थे सारे इकोनॉमी से रिलेटेड हैं, बट इन्हें अलग अलग सालों में अलग अलग नोबेल प्राइज़ मिले हैं। तो इसने 2018 पूछा है तो 2018 का हमें आंसर मिल गया है, ठीक है। याद रखना ओलिवर हार्ट है और बेंगेट होल्मस्ट्रोम है। ऑलरेडी इन्होंने 2016 में जीता था, थालर ने जीता था 2017 में, और जो रोमर हैं या फिर नॉर्ड हार्स है इन्होंने जीता था 2018 में। तो हमारा आंसर 2018 से रिलेटेड है, <clears throat> तो ऑब्वियसली हमारा ऑप्शन जो होगा सी वो ठीक होगा। ये तमिलनाडु में पूछा गया था क्वेश्चन। सेम तमिलनाडु में एक और क्वेश्चन पूछा गया कि आप इसमें से बताएं कि अगर हम डेवलपमेंट को मेज़र करना चाहें तो उसके लिए सही आ, कौन सा मेजरमेंट होगा, क्या जीडीपी होगा, एचडीआई होगा, आईआईपी होगा, सीपीआई होगा। तो ये वाले हम ऑलरेडी जानते हैं कि ह्यूमन डेवलपमेंट इंडेक्स सबसे सही सटीक तरीका होता है जिसके थ्रू हम जान सकते हैं किसी भी डेवलपमेंट को, और इसका जो श्रेय जाता है अमर्त्य सेन को जाता है, और इसी कारण इन्हें नोबेल प्राइज़ भी मिला था, ये बात तुम जानते हो। पंजाब 2019 में पूछा गया क्वेश्चन, बहुत ही सिंपल क्वेश्चन कि मनरेगा स्कीम गवर्नमेंट कितने दिन का रोजगार प्रोवाइड करती है लेबर्स को इस स्कीम के तहत। तो आपके सामने चार ऑप्शन है, लेकिन राइट ऑप्शन हम जानते हैं सौ दिन। मैंने डायरेक्ट इसलिए बताया क्योंकि ऑलरेडी प्रीवियस क्वेश्चंस में हम डिस्कस कर चुके हैं इसके बारे में। नेक्स्ट, इनमें से कितने परसेंट लोग ऐसे हैं जो पॉवर्टी लाइन के नीचे रह रहे हैं भारत के अंदर? अब लगभग बेटा 21-22 परसेंट हैं, ठीक है। अब दो ऑप्शन थे हमारे सामने 21-22 परसेंट का। अब देखो ये रिसेंट 21-22 परसेंट, इक्कीस परसेंट, बाईस परसेंट दोनों में से सटीक आंसर लगभग बाईस परसेंट के आसपास आप इस पे जाते हैं। ओके, ऐसे मान के चलो 2011 से लेकर 2016 तक का जो डेटा है उसके हिसाब से 21-22 परसेंट के बीच में आएगा। तो यहाँ पर ये ऑप्शन और ये ऑप्शन देखो, अगर मैं इसको 22.5 के हिसाब से देखूं उससे ज़्यादा जाते ही 23 परसेंट हो जाता है ना, और यहाँ पे 21.5 के आसपास में देखूं तो लगभग ये 22 परसेंट है, और 21-22 परसेंट ही बोल रहा हूं मैं 2011 और 2016 के बीच में। तो यहाँ पर ऑप्शन ए राइट होगा, ये दोनों ऑप्शन गलत हो जाएंगे। पंजाब 2019 में पूछा गया क्वेश्चन। नेक्स्ट क्वेश्चन बोलता है कि किसी अगर ऑक्यूपेशन में, किसी भी ऑक्यूपेशन के अंदर रिक्वायरमेंट से ज़्यादा लोग एड ऑन हैं या फिर वहाँ काम कर रहे हैं, तो इस तरह का एक्स्ट्रा लेबर के लिए ये किस टाइप का अनएम्प्लॉयमेंट होगा? क्या ये सीजनल होगा, इंडस्ट्रियल होगा, डिस्टिंग्विश्ड होगा या फिर अंडर होगा? किस टाइप का अनएम्प्लॉयमेंट होगा? देखो ऑलरेडी इनके बारे में हम थोड़ा थोड़ा पढ़ लेते हैं। सीजनल का मतलब सीजन में ही कमा पाते हैं, बाकी फिर बेरोजगार रहते हैं। इंडस्ट्रियलाइजेशन के कारण से आया हुआ अनएम्प्लॉयमेंट कह सकते हो, या इंडस्ट्रीज़ का सेटअप खत्म हो गया है, इंडस्ट्रीज र्यून हो गई है, तो उसके कारण से भी आप अनएम्प्लॉयमेंट अगर जनरेट कर रहे हो तो उसको आप क्या कहेंगे, अनएम्प्लॉयमेंट कहेंगे। किस टाइप का? इंडस्ट्रियल। डिस्टिंग्विश का मतलब होता है ओपनली, कहीं पर कोई जॉब ही नहीं है। और अंडर एम्प्लॉयमेंट का मतलब होता है कि जहाँ पे आप दिख तो रहे हो कि आपको काम मिल रहा है, आप काम कर रहे हो, बट आप कैपेबिलिटीज़ के हिसाब से जितना आपको मिलना चाहिए उतना नहीं मिल पाता है।
तो यहाँ पर तो सही ऑप्शन डी दिख रहा है, बट अगर यहाँ पे ऑप्शन होता डिस्गाइज्ड अनएम्प्लॉयमेंट, तो डिस्गाइज्ड अनएम्प्लॉयमेंट को ही हम इसमें टिक करते, जो कि सबसे ज़्यादा एग्रीकल्चर सेक्टर में देखने को मिलता है, क्योंकि ये वाला क्वेश्चन उसी से रिलेटेड है। तो 120 का राइट आंसर यहाँ पर अभी तो अंडर एम्प्लॉयमेंट है, बट अगर आपको ये याद रखना कि अगर यहाँ पे डिस्गाइज्ड अनएम्प्लॉयमेंट भी ऑप्शन में होता तो हम उसी को चूज करते, इसको नहीं। बट क्योंकि इसके पैरेलल कोई ऐसा ऑप्शन था नहीं, that is why we are having the answer option D. Next question के अंदर अगर अपन बात करते हैं तो पंजाब के अंदर पूछा हुआ क्वेश्चन है कि अगर कोई एंटरप्रेन्योर है, उसको अगर कोई रिवॉर्ड मिलता है तो किस तरह की फॉर his services, तो उसको क्या कहा जाता है। ठीक है, एंटरप्रेन्योर को अगर कोई रिवॉर्ड देना होता है उसकी सर्विसेज के लिए तो उसको क्या कहा जाता है? क्या इंटरेस्ट होता है, रेंट होता है, वेजेस होता है, प्रॉफिट होता है? देखो रेंट क्या होता है, अगर आपने किसी से कोई चीज़ उधार ली है, ठीक है, आपका ओनरशिप नहीं है उस पर और आप उस चीज़ को यूज़ करने के बदले पैसा दे रहे हो तो रेंट होता है। इंटरेस्ट क्या होता है, अगर आपने असल में, असल मतलब जो कैश फॉर्म में आपने पैसा किसी से लिया है उसके यूज़ के बदले में आप उसको अगर एक्स्ट्रा मनी देते हो तो वो इंटरेस्ट होता है। वेजेस, आपने फिजिकल हार्डवर्क किया और उसके बाद में आपको मिलने वाला जो मेहनताना है, कंपनसेशन है, that is that remuneration बोल सकते हो, that is your wages. ठीक है, मेहनताना कहा, हाँ मेहनताना ही कहते हैं हिंदी में तो। अब प्रॉफिट, तो एंटरप्रेन्योर जो होते हैं उसको आ, वो जो भी काम करता है उसके बदले में उसके बिजनेस से जो आउटकम निकल रहा है, वो जो प्रॉफिट है, वो प्रॉफिट ही एक्चुअल में उसका क्या है, रिवॉर्ड है। तो यहाँ पे राइट आंसर जो होगा आपके लिए होना चाहिए बेटा डी। तो पंजाब 2019 में पूछा गया option D would be right for this question. Now the next question says, जो फूड हमें नीडेड है ऑफ एनी कंट्री डिटरमाइन किया जाता है, the food needs of any country are determined by, okay, खाने की ज़रूरत कितनी है किसी कंट्री के लिए, या अगर आपको जज करना हो तो किन आधारों पर आप जज करेंगे, किन किस बेसिस पे आप जज करेंगे कितना आपको रिक्वायरमेंट है। क्या ये पॉपुलेशन का साइज होगा और स्टैंडर्ड ऑफ लिविंग होगा? हाँ हो सकता है। Geographical size of that area, geographical size का मतलब कितना देश बड़ा चौड़ा है, नहीं इससे तो कोई मतलब नहीं है। अर्बनाइज्ड पॉपुलेशन नहीं, क्यों, रूरल एरियाज में भी तो लोग खाते हैं खाना, या रूरल पॉपुलेशन। तो इसमें सबसे सटीक आंसर होगा बेटा ऑप्शन ए के साथ, क्योंकि ये पढ़ते ही तुम्हें आ जाना चाहिए कि कितनी पॉपुलेशन आपके देश में रह रही है, उसी से तो आप जज करोगे कितना आपको रिक्वायरमेंट है फूड का। तो ये वाला ऑप्शन आपके लिए सही होना चाहिए। उड़ीसा 2019 में पूछा हुआ क्वेश्चन है, इसने कहा है कि which of the following programme was initiated with the main objective of bridging the gap between the irrigation potential created and potential utilized. Irrigation में कितना पोटेंशियल है, कितना पोटेंशियल हम क्रिएट कर सकते हैं और कितना उसको हम यूटिलाइज कर रहे हैं, इसके बीच का जो गैप है उसको खत्म करने के मेन इंटेंशन के साथ में इनमें से कौन सा प्रोग्राम चलाया गया है। Watershed development, command area development, बिल्कुल अगर देखो, अगर आपने इनके बारे में कभी पढ़ा है तो पढ़ते ही आपको इनके आंसर पता चल जाएंगे। होता क्या है, इरिगेशन के लिए और अभी नहीं, बहुत पहले 1975 के आसपास कमांड एरिया डेवलपमेंट प्रोग्राम चलाया गया था इरिगेशन की फैसिलिटीज को और बढ़ाने के लिए, सो that हमारा यूटिलाइजेशन इरिगेशन के पॉइंट ऑफ व्यू से अच्छा हो सके। तो that was command area development CAD, ठीक है, ये याद रखना। और कब हुआ था? नाइनटीन हंड्रेड एंड, uh, 1975 के आसपास। सो, यहाँ पर ये आपको मेरे हिसाब से याद हो गया होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन पे बात करें, इसने बोला है इकोनॉमिक्स का वो रेट बताओ ग्रोथ का जो कि होता है। ओके, दोबारा से देखते हैं इसको। A rise in the rate of economical growth due to the rising share of working age people in a population is called what? देखो, जहां पर भी डेमोग्राफिक आपको मिले वो रिलेट करता है आपके पॉपुलेशन से, ठीक है। तो इसने कहा है कि अगर आप इकोनॉमिकल ग्रोथ की बात कर रहे हो और वो कब आया है, क्योंकि वर्किंग पॉपुलेशन क्या हुई है, वो बढ़ी है, तो उसको आप क्या कहेंगे, इनमें से क्या चीज़ होगी वो, ठीक है। तो देखो भाई, यहाँ पे पहले तो इन चारों को समझ लेते हैं अपन। ये तो डेम-, डेमोग्राफिक का मतलब तो पॉपुलेशन के हिसाब से हो गया, उनके नंबर ऑफ पीपल के हिसाब से हो गया। यहाँ पे पिरामिड है, पिरामिड बना देते हैं, तो यहाँ पे पिरामिड बनता है एज वाइज, तो ये तो एज के हिसाब से कंसिडर किया गया है। दूसरा ट्रांजिशन, ट्रांजिशन का मतलब होता है यहाँ पे ग्रोथ रेट जो है वो हाई है, लो है। एक डेटा को जब आप दूसरे डेटा से कंपेयर करते हैं तो वो ट्रांजिशन कहलाता है, डेमोग्राफिक ट्रांजिशन, ठीक है, कि हाई से लो में, लो से हाई में। डिविडेंड, डिविडेंड का मतलब यहां पर एक्चुअल में यही मतलब है कि जो वर्किंग पॉपुलेशन है वो किस तरह से ग्रोथ देती है कहां पे, आपकी इकोनॉमी के अंदर, तो इसको ये कहा जाएगा। एंड रेशियो का मतलब तो यही, मैं सिंपल सा वही कंसेप्ट बताता हूं तुम्हें कि तुमने किस डेटा को कंपेयर किया है किस डेटा के साथ में, तो वहां से निकलने वाला रेशियो कि भाई कितने परसेंट का ग्रोथ हुआ है, कितने परसेंट का डाउनफॉल हुआ है, that is your ratio, got it. So यहां पे राइट ऑप्शन हमारे लिए होना चाहिए सी, सी के हिसाब से आपको जाना चाहिए। 125 क्वेश्चन कहता है कि which of, uh, which one of these promote नहीं करता नेशन की इंटीग्रेशन को, मतलब नेशन को यूनाइटेड रहने में इनमें से कौन सा वो ऑप्शन है जो कभी भी सपोर्ट नहीं करता है। चलिए भाई ऑप्शन एक बार देखते हैं और फिर पता लगाने की कोशिश करते हैं। क्या सेक्युलरिज्म है? नहीं, सेक्युलरिज्म हमेशा धर्म को एक समान बताता है, सभी धर्मों को एक समान बताता है, साथ में एक साथ रहने कर, मिलजुल कर रहने का हमें प्रेरणा देता है। सोशल जस्टिस के बारे में बात करें तो social justice is one of the reasons जिसके कारण हमारे देश में इंटीग्रेशन, इंटीग्रिटी बनी भी रहती है। क्षेत्रीय विभिन्नताएं, this is the, I think this factor is responsible for that कि कहीं ना कहीं प्रमोट नहीं होने देता देश में एकता अखंडता को। So option D, option C मुझे सही लग रहा है। इकोनॉमिकल डेवलपमेंट तो कहीं भी कोई रिलेटेड ही नहीं है इसके साथ में। So option C would be right one. Next question पे बात करें तो इसने कहा है कि कौन सा ईयर था जिसमें वर्ल्ड ट्रेड ऑर्गेनाइजेशन बनाया गया। वर्ल्ड ट्रेड ऑर्गेनाइजेशन बनाया गया तो वर्ल्ड ट्रेड ऑर्गेनाइजेशन बना था 1 जनवरी 1995 को, इस इंटेंशन के साथ में दैट कंट्रीज मिलकर के आपस में बिजनेस बढ़ाएंगी, सो that उनका जो एरिया है बिजनेस करने का वो बढ़ेगा और उससे ग्रोथ मिलेगा सारे नेशंस को। तो वन और द फर्स्ट ऑफ जनवरी 1995 को, अ, डब्ल्यूटीओ एक तरीके से स्टार्ट होता है। एंड ये याद रखिएगा स्विट्जरलैंड जिनेवा में इसका हेडक्वार्टर है। आज एट प्रेजेंट अगर हम बात करें तो 164 कंट्रीज इसके साथ में, अ, जुड़ी हुई है। 164 countries are actually member of WTO। इनमें से कौन सा फैक्टर है जो कंट्रीब्यूट करता है maximum in gross domestic production of India? Bharat के जीडीपी में सबसे ज्यादा सपोर्ट देने वाला कौन सा सेक्टर है? तुम जानते हो हमारे यहाँ तीन सेक्टर हैं, हालांकि सेक्टर और भी होते हैं, बट अगर हम बात करें इनसे रिलेटेड तो there are basic three sectors of Indian economy and these are primary, secondary, tertiary. One more sector हमारे सामने है जो कि है फॉरेन सेक्टर। अब इसने क्योंकि जीडीपी के बारे में बात की है तो जीडीपी में हम फॉरेन सेक्टर का तो कोई लिंक रखेंगे ही नहीं, और तुम ऑलरेडी ये क्वेश्चन पहले भी पढ़ चुके हो, ये एमपी के अंदर दोबारा रिपीट हुआ है, ऑलरेडी पहले आया हुआ है। टर्शरी सेक्टर का सबसे ज़्यादा परसेंटेज है। Class tenth sectors of Indian economy chapter अगर तुमने पढ़ा है तो बेटा ऑलरेडी ये वाला क्वेश्चन उसमें कई बार बोला गया है, हर पैराग्राफ में कहीं ना कहीं हमें हिंट मिलता है दैट ये क्वेश्चन, अ, मतलब कहीं ना कहीं ये सपोर्टिव है। सो जहां, यहां पर आपको यही करना है, सी ऑप्शन के साथ चले जाना। नेक्स्ट क्वेश्चन पे आ जाएं। ये भी क्वेश्चन रिपीट हुआ है, एमपी 2019 में अभी पूछा गया है, ऑलरेडी हमने प्रीवियस क्वेश्चंस जब डिस्कस किए थे तो उसमें भी क्वेश्चन था कि प्राइम मिनिस्टर रोजगार योजना कब शुरुआत की गई थी इसकी। तो मुझे याद आ रहा है गांधी जी के, अ, जो बर्थ एनिवर्सरी थी उस टाइम पर इसको स्टार्ट किया गया था, 1993 की बात है। अब सोचो, अगर आपको याद भी नहीं है तो थोड़ा सा एक बार सोच के देखो, हमने बहुत सारी योजनाएं हैं जो डिस्कस की थी। 15 अगस्त 2015 ये वाला जो डेटा है ना, ये वाला जो डेट है, ये भी काफ़ी इंपॉर्टेंस रखता है। इसके बाद भी प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस देखोगे अगर आप और हमारे पुराने लेक्चर्स देखेंगे जिसका लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में है, तो हमने बताया इस डेट का इंपॉर्टेंस। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने बहुत सारी, अ, स्कीम्स चालू की थी, लेकिन उसमें रोजगार योजना नहीं थी, स्किल इंडिया थी, ठीक है, और जनधन योजना थी, उन सभी के ऊपर हमने बात की थी। यहाँ पर राइट हमारे लिए आंसर होने वाला है बेटा option C, second of October 1993 को हमने स्टार्ट किया था प्राइम मिनिस्टर रोजगार ओके योजना।
नेक्स्ट <clears throat> इसमें पूछता है कि एग्जामिन करें इन स्टेटमेंट को और सस्टेनेबल डेवलपमेंट के लिए इनमें से कौन सा स्टेटमेंट सबसे बेहतरीन है, सबसे सही है, ये बताएं। 2019 में पूछा है केरला के अंदर। सस्टेनेबल डेवलपमेंट के बारे में तो हम जानते हैं कि डेवलपमेंट आप करें लेकिन नेचर को नुकसान पहुंचाते हुए ना करें, फ्यूचर जनरेशन की नीड्स को दिमाग में रखते हुए करें, यही सब कुछ है। तो इनमें से ऑप्शन देख लेते हैं एक बार। पहला ऑप्शन कहता है कि एनवायरनमेंट को हार्म नहीं होना चाहिए, सही ऑप्शन है, ए ऑप्शन बिल्कुल सही होगा। दूसरा है development is the present, development in the present without compromising the needs of future generation is also right statement. The third says development without considering the environment. अब भाई ये वाला ऑप्शन तो बिल्कुल ही गलत हो गया, क्योंकि पहले वाले में आप कह रहे हो कि you should actually consider the environment and C वाले में आप कह रहे हैं कि कंसिडर नहीं करना चाहिए। तो ऑप्शन ए एंड बी जहां पर आ रहा है वही सही है, बाकी गलत है। ऑप्शन ए बिल्कुल सही है कि ऑप्शन ए भी सही है और बी भी सही है। Okay, B and C are wrong, no no no, यहां पर देखो क्या है, ये वाला ऑप्शन सही होगा, सी। सी क्यों सही होगा? ए और बी तो सही है और सी वाला रॉन्ग है, ठीक है। तो तुम गलती मत कर देना, मैंने पढ़ने में थोड़ी सी गलती करी। यहाँ पे सी ऑप्शन के साथ अगर आप जाते हो तो आपका आंसर बिल्कुल सही होगा। तो केरला वालों आपने तो कर दिया होगा सी। चलो क्वेश्चन नंबर 130 के ऊपर बात करते हैं। 130 क्या कहता है कि दो कंट्रीज को अगर आप देखिए, दो कंट्रीज की इनकम जो है वो आइडेंटिकली सेम है, ठीक है, having identical average income and same can be same can be the reason on. Okay, देखो ऐसे समझो कि कंट्री ए और कंट्री बी है, इनका जो एवरेज इनकम है या पर कैपिटा इनकम जो है वो सेम है दोनों का। तो सेम कैसे आ सकता है, किन कारणों से किन्हीं कंट्रीज का पर कैपिटा इनकम सेम आएगा? ओके, तो करें शुरू। इसके पीछे का कारण क्या हो सकता है? देखो कि economical growth of these two countries are the same, the size of population is the same, growth of population is at that time same rate, none of the above. Economical growth of these two countries are the same, the size of the population is the same. Okay, economical growth इन दोनों कंट्रीज का सेम है, एवरेज इनकम दोनों की सेम है, growth of population is same rate. देखो इसमें से कुछ ऑप्शन पहले जो गलत है उनको हटा देते हैं। ऑप्शन नंबर डी के साथ अगर अपन जाते हैं तो ये तो गलत हो जाएगा, एक ऑप्शन तो सही है इसमें। यहां पर जो देखने वाली बात है ना, यहां पे दो ऑप्शन के साथ आ रही है कि या तो पॉपुलेशन की साइज सेम है इस कारण से, या फिर इकोनॉमिकल ग्रोथ इन दोनों कंट्रीज की सेम है। अब देखो यार, यहां पर क्योंकि इसने पर कैपिटा इनकम की बात कर रहा है ना, तो एवरेज इनकम की बात कर रहा है, तो मुझे पॉपुलेशन के साथ जाना पड़ेगा। यहाँ पे थोड़ा सा प्रॉब्लम क्या हो जाता है, इकोनॉमिकल ग्रोथ की बात कर रहा है तो वो थोड़ा सा मैं नहीं ऐड कर सकता, तो मुझे ऑप्शन बी के साथ जाना चाहिए। हालांकि इसमें बग है, बग का मतलब इसमें कहीं ना कहीं एरर होगा। रीजन क्या है, देखो इसका रीजन देता हूं। वैसे तो अगर इन ऑप्शंस के साथ अगर मैं जाता हूं ना तो इसमें तो सही ऑप्शन बी लग रहा है मुझे, बट रीजन देता हूं मैं।
यहां पर मैंने कहा कि एक फैमिली है ए, एक फैमिली है बी, एक फैमिली की पर मंथ की इनकम है पचास हज़ार और दूसरे फैमिली की पर मंथ की इनकम है पचास हज़ार। मैंने कहा इस फैमिली के अंदर टोटल लोग हैं दस, इस फैमिली में टोटल लोग हैं दो। ये क्या है आपका पॉपुलेशन, ये क्या है आपका इनकम, ठीक है। तो यहाँ पर एवरेज इनकम कितनी आ गई, एवरेज इनकम आ गई पाँच हज़ार, यहाँ पे आगे एवरेज इनकम पाँच हज़ार। अब दोनों का अगर मैं कंपैरिजन करता हूँ तो दोनों का कंपैरिजन तो एक इक्वल सा हो गया, दोनों का कंपैरिजन तो हो ही नहीं सकता क्योंकि बराबर बराबर है। ओके, दोनों का कंपैरिजन नहीं हो सकता क्योंकि बराबर बराबर है। यहां पर भी पांच हजार आ रहे हैं और यहां पर भी पांच हजार आ रहे हैं। इसने कहा आइडेंटिकली आप सेम है तो उसके पीछे का रीजन क्या होगा, तो उसके पीछे का रीजन हमने बताया कि भैया रीजन तो ये हो सकता है कि इनका, हाँ देखो रीजन क्या हो सकता है कि इनका पॉपुलेशन जो होगा वो लगभग सेम सा होगा, बट पॉपुलेशन तो यहाँ सेम है ही नहीं। देखो कितना डिफरेंस है दोनों के अंदर, एक तरफ तो केवल दस है और एक तरफ दो है, लगभग एक वन बाय फाइव के आसपास बात करूँ ना तब इतना पॉपुलेशन का गैप है। तो आइडेंटिकली अगर मैं बात करूं तो यहां पर थोड़ा सा बग है इस क्वेश्चन में, साइज ऑफ पॉपुलेशन मैटर करता है, लेकिन यहां पर क्योंकि ऑप्शन सब में सबसे सटीक यही है तो आपको इसी के साथ जाना है। अब कुछ क्वेश्चन कुछ बच्चे ये भी कह सकते हैं कि सर डी भी तो था none of the above, but बेटा देखो नन ऑफ द अबव में मैं आप इस चीज को कंसीडर नहीं कर सकते कि ये रॉन्ग ही होगा। मैंने कहा इसमें ऑप्शन में प्रॉब्लम हो सकती है, इसको और क्लैरिफाई करना चाहिए, बट ये ऑप्शन सही क्यों है ऐसे भी समझो। ये तो मैंने अज्यूम किया है, एक्सेप्शन डाल दिया, बट अगर यहाँ पे पांच हजार पांच हजार आए हैं तो इसके पीछे का कोई ना कोई लॉजिक तो होगा, या तो ये सेम हो रहा है या फिर ये सेम होता, तो कहीं ना कहीं तो ऑप्शन बी करेक्ट है, बट इसमें थोड़ा सा प्रॉब्लम था, ठीक है, तो वो भी मैंने आपको क्लियरिफाई कर दिया। एक और क्वेश्चन आता है कर्नाटका के अंदर और ये बोलता है कि one of the one of the privileges of the private limited company is given. इनमें से प्राइवेट लिमिटेड कंपनी जो है उसको इनमें से कुछ, मतलब आपको एक प्रिविलेज बताना है। Okay, choose the option which is related to, आप बताओ इनमें से कौन सा है। The private company can be found by only two members, no. Need to issue a prospectus as, as public is invited to subscribe, subscribe their shares. It is mandatory to keep an index of the members in private company. या फिर D, allotment of share can not be, can be done without receiving the minimum subscription. देखो यार इसमें है ना, अब थोड़ा सा मुझे मेरे वर्ड्स को वापस लेना पड़ेगा। मैंने ऑप्शन नंबर ए को गलत बोला। क्यों गलत बोला? देखो प्राइवेट कंपनी को बनाने के लिए जरूरी नहीं है दो मेंबर हो, ठीक है। अब दो मेंबर तो कम से कम पार्टनरशिप डीड में चाहिए होते हैं, जब आप पार्टनरशिप ऑर्गेनाइजेशन चला रहे होते हो तब कम से कम दो चाहिए होते हैं। किसी कंपनी को ऑपरेट करना है और अगर वो प्राइवेट कंपनी है, प्राइवेट लिमिटेड कंपनी है, तो उसको ऑपरेट करने के लिए जरूरी नहीं है दो हो, ठीक है, पहली चीज तो ये। बट हाँ, क्योंकि इनमें से दूसरे कोई भी ऑप्शन सही नहीं है। क्यों नहीं है सही? देखो यहाँ पे प्रॉस्पेक्टस का कोई मतलब नहीं है, आपको सेबी के अंदर रजिस्टर करना पड़ेगा अगर आपको शेयर इशू करने हैं तो। प्राइवेट यहाँ पर इंडेक्स आपको रखनी पड़ेगी मैंडेटरी। अब ये, ये प्रिविलेज थोड़ी हुआ, ये तो ऑब्लिगेशंस हुए। और यहाँ पर ये भी देखो कि आपको अलॉटमेंट ऑफ शेयर अगर करना है तो किसी भी मिनिमम सब्सक्रिप्शन के, अ, बिना आप वो नहीं कर सकते हो। तो इसमें प्रिविलेज तो यही एक ही दिख रहा है ना मुझे कि दो मेंबर के साथ भी शुरू की जा सकती है, तो ठीक है हम ऑप्शन नंबर ए के साथ जाएंगे। लेकिन हाँ, इसमें और भी बहुत सारे हो सकते थे ऑप्शन, कंफ्यूजन क्रिएट नहीं हुआ आप लोगों के लिए, बट थोड़ा सा अगर ये और आपको कंफ्यूज करता तो पेपर का लेवल थोड़ा अच्छा हो जाता। कर्नाटका 2019 में पूछा गया है, मैं फिर कह रहा हूं अगर कंपनी बनानी होती है तो ठीक है अपन बोल सकते हैं भैया एक आदमी के साथ भी हो सकती है, दो आदमी के साथ भी हो सकती है, लेकिन इसने प्राइवेट लिमिटेड कह दिया कि शेयर इशू करेगा आगे चल करके। किसी भी देखो किसी भी प्राइवेट ऑर्गेनाइजेशन को अगर चलाना है ना तो एक आदमी भी चला सकता है, ठीक है, जरूरी नहीं है उसके लिए कि कम से कम दो आदमी चाहिए। लेकिन क्योंकि ये प्राइवेट लिमिटेड कह रहा है, ये शेयर इशू करना चाह रहा है आगे चल करके जनता से, अ, लोगों से सब्सक्रिप्शन उनको दे करके शेयर अलॉट करके पैसा भी लेकर आना चाह रहा है, तो उसके लिए कम से कम आपको दो मेंबर चाहिए होंगे बोर्ड ऑफ डायरेक्टर्स के लिए, फाउंडर एंड को फाउंडर, ठीक है। तो यहाँ पर ऑप्शन ए के साथ अगर आप जाते हैं तो ये ठीक हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन पे अगर मैं बात करूं तो नेक्स्ट ऑप्शन कहता है कि जेंडर इनइक्वालिटी इंडेक्स गिल कैलकुलेट किया जाता है। अगर हम इंटरनेशनल लेवल पे जाकर के देखेंगे तो इनमें से कौन सी एजेंसी के थ्रू, दोबारा समझें, जो जेंडर इनइक्वालिटी इंडेक्स है कर्नाटका 2019 में पूछा हुआ क्वेश्चन कि वो इंटरनेशनल लेवल पे किस ऑर्गेनाइजेशन के थ्रू एक तरीके से जज किया जाता है, कैलकुलेट किया जाता है। ये वाला क्वेश्चन दूसरी लैंग्वेज में पूछा गया ऑलरेडी पहले भी, ये कर्नाटका 2019 में पूछा हुआ क्वेश्चन है और इसका सही आंसर होगा United National Development, United Nations Development Programme UNDP, ठीक है। तो यूएनडीपी एक करेक्ट आंसर होगा, बाकी के ऑप्शन सही नहीं है। ये तो देखो पढ़ते ही आ, आ जाना चाहिए तुम्हें समझ में। नेक्स्ट देखते हैं, इसने कहा tertiary sector has become an important part of Indian economy of account on account of what, कि tertiary sector have become an important part of Indian economy on account of what, कि इनमें से टर्शियरी सेक्टर बहुत इंपॉर्टेंट हो गया है, इनमें से किस पॉइंट ऑफ व्यू से? Development of agricultural industries, rise in the level of income, both A and B option, none of these.
तो टर्शरी सेक्टर इंपॉर्टेंट क्यों है? क्योंकि इसने एग्रीकल्चर को भी डेवलप किया है और इंडस्ट्रीज को भी डेवलप किया है, बिल्कुल सही बात है। राइज इनकम लेवल भी इसने बढ़ाया, ये भी सही है। तो ऑप्शन सी, क्योंकि ए और बी दोनों सही हैं तो आपको ऑप्शन सी के साथ जाना पड़ेगा, क्योंकि एग्रीकल्चर सेक्टर और इंडस्ट्रियल सेक्टर बिल्कुल अपंग है अगर उनको सहारा ना मिले तो टर्शरी सेक्टर का, ठीक है। तो यहाँ पर आपको जाना पड़ेगा बेटा ऑप्शन नंबर सी के साथ में। अब अगर मैं नेक्स्ट स्टेटमेंट की बात करता हूं तो देखिए नेक्स्ट स्टेटमेंट कहता है कि आप इसमें से करेक्ट रीजन दें फॉलोइंग स्टेटमेंट के लिए। हरियाणा में पूछा गया है, कर्नाटका के लिए। Karnataka Karnataka sorry has developed as an as an in state for the growth of silk industry, कि कर्नाटका ने अपने आप को डेवलप किया है सिल्क इंडस्ट्री के ग्रोथ के पॉइंट ऑफ व्यू से, मतलब वहां पर सिल्क इंडस्ट्री का ग्रो हुआ है और इस तरह से ये कर्नाटका डेवलप हुआ। तो क्या है इसका मतलब? क्या यहाँ पे अवेलेबिलिटी ऑफ गुड मार्केट है, स्किल्ड लेबर है और पॉलिटिकल रीजंस हैं? Availability of good market, good climate और political reasons, good climate, availability of soft water और मलबेरी प्लांट्स, या availability of soft water, good climate या नियरनेस ऑफ पोर्ट। इनमें से राइट ऑप्शन कौन सा होना चाहिए? अब इसने पूछा है कि growth of silk industry Karnataka के अंदर हुआ है तो इसके पीछे का कारण क्या है। देखो दो ऑप्शन तो बिल्कुल गलत है। यहाँ पे पॉलिटिकल रीजंस को तो तुम्हें हटाना पड़ेगा। <clears throat> क्यों हटाना पड़ेगा? क्योंकि पॉलिटिकल रीजंस ज़रूरी नहीं है। वहाँ पे लेबर्स जो होती हैं या फिर जो इंडस्ट्रियलिस्ट या बिजनेस पर्सन होते हैं, they are the responsible factor for such kind of development. अब यहाँ पे ऑप्शन बचा हमारे पास सी और डी, कि यहाँ पे अवेलेबिलिटी है सॉफ्ट वाटर की, अच्छे क्लाइमेट की और पोर्ट भी है हमारे यहाँ पर, तो इससे क्या हुआ है, स्टेट डेवलप हुआ है। ओके, अब देखो एक बार सोच के देखो कर्नाटका का क्या लिंक होगा पोर्ट से, अगर उसको खुद को डेवलपमेंट करना है, चलो ठीक है ऐसा मान लेते हैं एक्सपोर्ट करता होगा, but export is not the single factor ना जिसके कारण से हम कह सकते हैं इसको ग्रोथ मिला है। तो मेरे मेरे हिसाब से तो यहाँ पे अच्छा क्लाइमेट है, अच्छा पानी मिलता है और यहाँ पे जो शहतूत का पेड़ है वो भी काफ़ी सारे, मतलब काफ़ी सारे हैं। सो यहाँ पे सिल्क इंडस्ट्री का ग्रोथ काफ़ी आसानी से हो सकता है। तो मेरे हिसाब से तो ऑप्शन सी के साथ तुम्हें जाना चाहिए। ऐसे ही नेक्स्ट क्वेश्चन भी कहता है कि on which basis the sectors can be classified into public and private sector. Public और प्राइवेट सेक्टर को अगर जो आप दो पार्ट्स में डिवाइड कर रहे हैं तो वो किस बेसिस पे करते हैं? ये क्वेश्चन एक बार पहले भी पूछा गया है, ये क्वेश्चन दोबारा रिपीट हुआ हरियाणा 2019 के अंदर। इसने कहा इनमें से कौन सा बेस होगा जिसके हिसाब से आपने सरकारी और गैर सरकारी सेक्टर्स बना दिए। क्या ये ओनरशिप के बेसिस पे था, इकोनॉमिक एक्टिविटीज के बेसिस पे था, number of people employed in the enterprises ये था, या एम्प्लॉयमेंट कंडीशन के हिसाब से था? तो देखो ये क्वेश्चन रिपीट हुआ, जैसे मैंने तुम्हें पहले ही बोला। ऑप्शन ए राइट आंसर होगा कि क्या सरकार ओन करती है उस इंडस्ट्री को या फिर कोई इंडिविजुअल करता है या फिर कोई प्राइवेट ऑर्गेनाइजेशन करती है, उसके बेसिस पर ही आप डिवीजन करते हैं इसका। तो अल्टीमेटली यहाँ पे जो सेक्टर्स डिवाइडेड है ओनरशिप के बेसिस पर है। नेक्स्ट ऑप्शन के अंदर अपन बात करें, ऑप्शन नहीं, नेक्स्ट क्वेश्चन पे बारे में बात करें तो एचडीआई का कंसेप्ट हमारे यहाँ कौन लेकर आया? तो ये वाला मैंने आपको बताया था जिनके कारण से 1998 में नोबेल प्राइज मिला था अमर्त्य सेन को, तो वो एचडीआई ही था। तो Amartya Sen would be the right answer. ये 2019 में गुजरात के अंदर पूछा हुआ क्वेश्चन था। नेक्स्ट है the price of which product are fixed by the government. इनमें से कौन सा वो प्रोडक्ट होता है जिसकी जो प्राइस होती है वो सरकार तय करती है? तो तुम खुद देख लो, तुम्हें पता होना चाहिए इसका आंसर तो कि कॉटन सरकार के हिसाब से तय होता है क्या? देखो एमएसपी अलग होता है, minimum supporting price is different thing, but यहाँ पे सेलिंग प्राइस की बात कर रहा है, किसी प्रोडक्ट को बेचने के लिए कौन प्राइस तय करेगा? तो पेट्रोल का दाम कौन तय करता है? सरकार करती है। बाकी इनमें से जो भी ऑप्शन दिए हुए हैं सरकार का उसमें इंटरफेयर नहीं होता, इन्फ्लुएंस जरूर होता है। इंटरफेयर तो इसी में होगा केवल कि अपने हिसाब से डिसाइड करेंगे, क्योंकि पूरा का पूरा ही हम इंपोर्ट कर रहे हैं ना, तो इंपोर्ट करने वाले कौन होंगे? सरकार होगी। तो सरकार इंपोर्ट कर रही है और आपको दे रही है। हालांकि कुछ इंडस्ट्रीज अब हैं जैसे रिलायंस इंडस्ट्री जो कि अपने हिसाब से इंपोर्ट करती है और सेल करती है, बट उसकी भी प्राइसिंग, क्योंकि ये वाला जो सेक्टर है उसने गवर्नमेंट ने अपने अंडर में ले रखा है, तो यहाँ पे ऑप्शन बी के साथ अगर आप जाते तो ठीक होता। Production of a company, <clears throat> production of a company mostly through the natural process is in activity in what? कोई भी चीज का प्रोडक्शन कर रहे हो, किसी भी कंपनी के अंदर कर रहे हो, production of a company mostly through the natural process, natural process के थ्रू अगर आप जाते हैं तो कौन से सेक्टर से ये रिलेट करता है? क्या ये लास्ट, प्राइमरी, फाइनल या सेकेंडरी? तो प्रोडक्शन की शुरुआत, ऐसे सोचें आप कि आप टेट्रा पैक में जूस दे रहे हैं किसी चीज का या किसी फ्रूट का, तो इसका नेचुरल प्रोसेस ऑकरिंग जो होगा वो किस सेक्टर में होगा या किस एक्टिविटी के थ्रू होगा? देखो last and final product, last product final product, ये तो होगा ही नहीं क्योंकि प्राइमरी प्रोसेस होगा ये तो प्राइमरी मतलब शुरुआती होगा, सेकेंडरी में मशीन आ जाएगी जिसमें नेचुरली कोई लिंकेज नहीं होता। तो यहां पर एक ही ऑप्शन बच रहा है क्योंकि ये प्रारंभिक है, प्राथमिक है, प्राइमरी है, नेचुरल प्रोसेस है, नेचर से मिलने वाली चीज है, तो अल्टीमेटली हमें बी ऑप्शन के साथ जाना है। ये बहुत ही सिंपल क्वेश्चन था। नेक्स्ट गोवा के अंदर ही पूछा गया क्वेश्चन है 2020, सॉरी 2019 के अंदर कि पीडीएस जो है सबसे इंपॉर्टेंट स्टेप था गवर्नमेंट के थ्रू लिया गया, और इससे क्या वो इंश्योर करते हैं, पब्लिक डिस्ट्रीब्यूशन सिस्टम में किस चीज को इंश्योर किया जाता है, अश्योर किया जाता है? क्या ये दूध है, क्या ये खाना है, क्या ये पानी है, क्या ये फैंस है? Fan security, ensuring fan security, wow.
तो भैया क्या ये खाना है? ये तो हटा ही देते हैं, अजीब सा लग रहा है ऑप्शन ही। तो क्या ये पानी है, क्या ये दूध है और क्या ये खाना है? तो पीडीएस के थ्रू आपको पता है राशनिंग की जाती है किसकी, जो भी इंपॉर्टेंट हमारे स्टेबल डाइट में काम में आने वाली चीज़ें हैं, लाइक वीट है, राइस है, पल्सेस भी है, टी है या फिर आपके शुगर है, इन सभी चीज़ों को राशनिंग की जाती है। तो ऑप्शन ए सही होगा। <clears throat> ओके नेक्स्ट, थोड़ा सा गला खराब है ना, एडजस्ट कर लेना है ना, थोड़ा हो सकता है आपको भी प्रॉब्लम हो रही हो। तो देखो 140 क्वेश्चन कहता है कि इनमें से कौन सी एक्टिविटी ऐसी है जो have two parts market activity, economic activity have two parts market activity. Okay, ये क्वेश्चन ऐसा है कि इकोनॉमिक एक्टिविटीज के दो पार्ट होते हैं, एक तो इसने दे दिया मार्केट एक्टिविटी, तो दूसरा वो पूछ रहा है, ये पूछा है गोवा 2019 के अंदर दूसरा कौन सा पार्ट होगा। तो साफ ही पता है एक मार्केट हो रहा है तो दूसरा नॉन मार्केट एक्टिविटी होगा, ठीक है, क्योंकि या तो वो चीज आपकी मार्केट से प्रॉफिट मेकिंग से रिलेटेड होगी या फिर वो फ्री ऑफ कॉस्ट खुद के घर के अंदर ही काम में ले रहे हैं, इस तरह की चीजें, तो वो नॉन मार्केट एक्टिविटी होगी। ये चीज भी मेरे हिसाब से तुम्हें आती होगी, ठीक है। इनमें से नेक्स्ट क्वेश्चन पूछता है कि इनमें से which is the most abundant factor of production, इनमें से कौन सा, इनमें से कौन सा सबसे ज्यादा अबंडेंट फैक्टर है प्रोडक्शन के लिए। प्रोडक्शन के लिए तुम्हें क्या चाहिए? लैंडलॉर्ड चाहिए ना, लेबर चाहिए हो सकता है, बिजनेस चाहिए हो सकता है, मशीनरी। तो मशीनरी सबसे इंपॉर्टेंट है, मशीन है तो लेबर की जरूरत ही नहीं है ना, तो मशीनरी है तो प्रोडक्शन हो सकता है, प्रोडक्शन किसी भी चीज का हो, तो उसके लिए सबसे मेजर फैक्टर की बातें कर रहा है, तो मशीनरी सबसे सही आंसर होना चाहिए, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन में कहता है कि फूड सिक्योरिटी इंश्योर करता है कंट्री के अंदर ओनली, सिर्फ तभी जब food security is ensured in a country only if the enough food is available for all the people, all person have the capacity to buy food and acceptable. देखो भाई यार, फूड सिक्योरिटी तुम दे रहे हो अगर, तो फूड सिक्योरिटी में ये ऑप्शन तो तुम्हें कोई लिंकेज ही नहीं है इसका। क्यों? क्योंकि सभी लोगों की कैपेसिटी है खरीदने की, तो फिर सिक्योरिटी देने की जरूरत क्या पड़ गई तुम्हें, तो ये ऑप्शन तो गलत हो गया। कोई बैरियर नहीं होगा, there is no barrier on access of access to food, no, ये भी ऑप्शन नहीं है, तो ये ठीक होगा। इसने कहा कि फूड सिक्योरिटी इंश्योर की जाती है कंट्री में अगर, तभी तो कर पाओगे कि खाने के लिए तुम्हारे पास में है। सोचो उस टाइम ड्यूरेशन को 1990 के आसपास का टाइम ड्यूरेशन या 1965 का टाइम ड्यूरेशन, जब हमारे पास में, उससे पहले का भी देख सकते हो कि हमारे पास में खाने के लिए इतना नहीं होता था जितने हमारी रिक्वायरमेंट होती थी। तो ऐसे में यहाँ पर क्या हुआ है, तो इसने यही कहा कि आप फूड सिक्योरिटी तभी दे सकते हो जब हमारे पास में होगा, तो सफिशिएंट है तभी हम इस पर कोई काम कर पाएंगे। तो इसका राइट आंसर होगा बेटा ए, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन पे बात करें, the father of white revolution, अच्छा क्वेश्चन है, the father of white revolution किसको कंसिडर किया जाता है? Okay, father of white revolution किसको कंसिडर किया जाता है?
देखो, doctor V Kurien, Swaminathan, Norman Borlaug या फिर पिट्रोदा। ये सैम होना चाहिए, Sam Pitroda, Sam Pitroda. Okay, so इनमें से राइट ऑप्शन कौन सा है? देखिए राइट ऑप्शन के लिए पहले गलत ऑप्शन भी बता दूं। इनको कंसीडर किया जाता है, इनको कंसीडर किया जाता है फॉर येलो रेवोल्यूशन। येलो जो भी येलो कलर के आ, कोई भी चीज होगी, जैसे मस्टर्ड सीड्स होता है, उसकी रेवोल्यूशन, उसके लिए इनको रिस्पॉन्सिबल माना जाता है। नाम से लग रहा होगा लेकिन भारत के ही है, विदेशी नहीं है भाई ये, तो ऐसे समझना। येलो रेवोल्यूशन से रिलेटेड है। ये है आपकी व्हाइट रेवोल्यूशन से, व्हाइट रेवोल्यूशन से, व्हाइट रेवोल्यूशन मिल्क प्रोडक्ट से रिलेटेड होता है। स्वामीनाथन और नॉर्मन दोनों ग्रीन रेवोल्यूशन से रिलेटेड है, बट दोनों के बीच में अंतर है। ये जो पर्सन है ये वर्ल्ड वाइड ग्रीन रेवोल्यूशन के लिए रिस्पॉन्सिबल है, और ये जो पर्सन है ये इंडिया के अंदर ग्रीन रेवोल्यूशन के लिए रिस्पॉन्सिबल है। ठीक है, तो मैंने बता दिया है इसका। छत्तीसगढ़ 2019 में अच्छा क्वेश्चन पूछा गया है, बढ़िया क्वेश्चन है ये, 2019 में पूछा गया है आपसे। तो व्हाइट रेवोल्यूशन के जनक, अच्छा ग्रीन रेवोल्यूशन का पता होगा ना तुम्हें, एग्रीकल्चर जो भी प्रोडक्शन है उसको बढ़ाने के लिए यूज किया जाने वाला या फिर एक सबसे सटीक मेथड। नेक्स्ट क्वेश्चन पे बात करें, इसने कहा है कि सौभाग्य वेब पोर्टल लॉन्च किया गया था गवर्नमेंट ऑफ इंडिया के थ्रू, किस चीज़ को ट्रेस करने के लिए या ट्रैक करने के लिए। छत्तीसगढ़ 2019 में पूछा गया क्वेश्चन है, अच्छा क्वेश्चन है। इसने पूछा कि क्या ये गैस कनेक्टिविटी को है, वो तो उज्ज्वला योजना के अंदर आता है। इलेक्ट्रिकल कनेक्शंस के लिए है, आपको ध्यान होना चाहिए इसके बारे में। चलो मैं बताता हूँ। क्लीन इंडिया के बारे में स्वच्छ भारत अभियान था और डोमेस्टिक वायलेंस अर्बन एरियाज। अब देखो सुनो मेरी बात, सौभाग्य, इसका पूरा नाम बताऊं अगर मैं, सहज बिजली हर घर योजना, सौभाग्य, ठीक है, ये इसका पूरा नाम है। 2017 के अंदर नरेंद्र मोदी की गवर्नमेंट ने इसको लॉन्च किया था, इस पोर्टल को। इस पोर्टल को अगर आप लॉगिन करके देखते हैं तो आपको बहुत सारे, अगर आप गांव से बिलोंग करते हैं तो अगर आप इसको एक बार लॉगिन करेंगे तो आपको बहुत बेनिफिट मिलेगा, मतलब कई चीज़ों के अंदर अगर आप इसको देखते हो तो एक बार। तो देखो नाम से क्या चीज़ें पता चल रही है, आ, सहज बिजली हर घर योजना सौभाग्य। अब इसमें से डायरेक्टली आप छांट सकते हो कि कौन सा आंसर सही होगा। ऑप्शन अगर बी के साथ आप जाते हो तो आप बिल्कुल करेक्ट हो जाओगे। ये क्वेश्चन अगर आप छत्तीसगढ़ 2019 में देख रहे हो तो देखो एक बार गौर करेंगे पैटर्न्स पे हम, तो पैटर्न के अंदर क्या बताया जा रहा है, मतलब कहीं ना कहीं हमें ऐसा लगता है जैसे रिसेंट कोई अगर कोई नई स्कीम निकली है एक साल या दो साल बैक भी, तो भी आपसे वो क्वेश्चन पूछा जा रहा है NTSE stage 1 stage 2 में। तो आपको थोड़ा सा इन सब चीज़ों पे ध्यान रखना है बेटा, ठीक है। सो यहाँ पर आ जाएगा ऑप्शन अपना बी। और मेरे हिसाब से तो चलो और कुछ क्वेश्चंस देख लें, आज के लिए मैं सोच रहा था बहुत है। चलिए छत्तीसगढ़ 2019 में पूछा क्वेश्चन देखो सेम, कि यहाँ पे पब्लिक डिस्ट्रीब्यूशन सिस्टम जो भारत के अंदर काम कर रहा है, जहाँ पे लोगों के लिए फूड बांटा जाता है, इनमें से कौन सा होता है? तो पब्लिक डिस्ट्रीब्यूशन सिस्टम पीडीएस ही तो होगा वो, छत्तीसगढ़, सीधा सीधा क्वेश्चन है। ओके सो हाँ, पब्लिक डिस्ट्रीब्यूशन सिस्टम के लिए इनमें से कौन सा वो मेथड था जो कि इसको सपोर्ट करता है? तो पीडीएस ही होगा। 145 के अंदर पीडीएस को आपको मार्क करना पड़ेगा। नेक्स्ट के अंदर अगर अपन बात करते हैं तो ये कहता है कि इनमें से कौन सा is not the key dimension of human development in human development index HDI। 2019 में पूछा हुआ क्वेश्चन आसाम में, <clears throat> इनमें से कौन सा वो फैक्टर नहीं है जो ये डिटरमाइन करता है ह्यूमन डेवलपमेंट को एचडीआई में। मतलब सिंपल सा इसको मैं अगर बताऊं तो कि एचडीआई में इनमें से कौन सा फैक्टर है जो कंसिडर नहीं किया जाता। शब्दों पे मत जाओ, इसको ऐसे समझो। अच्छी हेल्थ कंसिडर की जाती है क्या, लिविंग स्टैंडर्ड कंसिडर किया जाता है क्या, नॉलेजेबल मतलब पढ़ाई लिखाई कंसिडर की जाती है क्या, पॉलिटिकल पार्टिसिपेशन कंसिडर किया जाता है क्या? ये ऑप्शन बिल्कुल नहीं किया जाता क्योंकि इसमें अधिकतर लोग जो हैं वो खुद ही पढ़े लिखे नहीं हैं। सो इनमें से सही आंसर हमारे लिए आ गया political participation is not the key factor जो कि डिटरमाइन करता है आपका डेवलपमेंट, और एचडीआई के अंदर भी इसका कोई इन्वॉल्वमेंट नहीं है। तो मेरे हिसाब से ये वाला आपका ऑप्शन सही चला गया होगा। नेक्स्ट, आसाम के अंदर ही पूछा हुआ क्वेश्चन बहुत ही सिंपल कि इंडिया के अंदर गवर्नमेंट का जो फाइनेंशियल ईयर होता है वो फाइनेंशियल ईयर कब से कब तक का होता है वो बताना है आपको, ठीक है। सो देखो 1 जनवरी से 31, ये चीज जो तुम्हें पता होनी चाहिए, ठीक है। देखो भाई, तो 1 जनवरी के से 1 जनवरी से 31 दिसंबर होता है क्या, 1 मार्च से 28 फरवरी होता है क्या, जुलाई से 1 जुलाई से 30 जून होता है क्या, या ये 1 अप्रैल से 31 मार्च होता है। ये लीजिए सही आंसर है हमारा डी ऑप्शन, क्योंकि 1 अप्रैल से हम नया सेशन, फाइनेंशियल सेशन शुरू करते हैं और 31 मार्च को क्लोजिंग करते हैं जितने भी हमारे अकाउंट्स होते हैं। अच्छा, इससे जुड़ा हुआ एक क्वेश्चन और है, आपको कमेंट बॉक्स में मुझे ये बताना है कि आरबीआई का, आरबीआई का फाइनेंशियल ईयर क्या होता है। आरबीआई का फाइनेंशियल ईयर अलग होता है और हमारा जो जनरल फाइनेंशियल ईयर होता है गवर्नमेंट का वो अलग होता है। तो कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताना मुझे आरबीआई का फाइनेंशियल ईयर क्या होता है, क्या ये सेम होता है क्या अलग होता है। चलो हिंट दे देता हूँ, सेम नहीं होता, अलग होता है। तो क्या होता है वो कमेंट करके ज़रूर बताएं मुझे।
रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया कब एस्टेब्लिश हुआ था भारत में? आसाम 2019 में पूछा हुआ क्वेश्चन था। 1925 में हुआ था, 1935 में हुआ था, 45 में हुआ था, 55 में हुआ था। अगर थोड़ा सा आपने पढ़ा हो इसके बारे में तो आप आंसर दे पाएंगे। 1935 would be the right answer. 1935 के अंदर किया गया था रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया को एस्टेब्लिश। भारत के अंदर सबसे पहला bank the bank of Hindustan Britishers ने कब एस्टेब्लिश किया था? आसाम 2019 में पूछा हुआ क्वेश्चन है, इसका मतलब बैंकिंग से बहुत सारे क्वेश्चन उसने पूछे हैं। तो इनमें से ये हमें राइट ऑप्शन बताना है कि कौन सा वो ईयर था। तो शायद अगर आपने बैंकिंग नहीं पढ़ा है तो थोड़ा सा इसका जवाब आप नहीं दे पाएंगे, तो थोड़ा आप गौर करें या याद रखने की कोशिश करें। भारत में सबसे पहला बैंक जो खुला था 1770 में खुला था, द बैंक ऑफ हिंदुस्तान। ठीक है, नेक्स्ट। अच्छा मुझे बताइएगा एसबीआई नाम कौन से बैंक के नाम को बदल कर किया गया था या एसबीआई का पुराना नाम क्या था? ये कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइएगा मुझे कमेंट करके। क्यों? क्योंकि ये क्वेश्चन भी ऑलरेडी हम डिस्कस कर चुके हैं। The money that is recognised by the law of land as valid for the payment of debt is known what? Commodity, token, legal tender money या dear money. Okay, the money that is recognised by the law of the land, पैसे अगर आपको मिल रहे हैं जमीन के बदले में तो उस मनी को, उस पेमेंट को आप क्या कहेंगे? कमोडिटी मनी कहेंगे, टोकन मनी कहेंगे, डियर मनी कहेंगे या लीगल टेंडर मनी कहेंगे? Law of land and as valid for the payment of debt. Okay, तो इसको आप क्या कह सकते हैं? देखो यार, यहां पे कमोडिटी मनी का मतलब होता है किसी चीज को आप पैसा कंसीडर करो, किसी चीज के लिए आप एडवांस पेमेंट करें, रेस्ट अमाउंट आप बाद में चुकाएं, साई कहते हैं अपन हिंदी में। Legal tender money, tender money का मतलब यहाँ पे आपने कोई निविदा पेश की, आपने कोई कॉन्ट्रैक्ट लेने की कोशिश की, उसके लिए जो भी पैसा इनिशियल अमाउंट है, जो फंडिंग है वो आप कर रहे हैं। एंड डियर मनी को आप कंसिडर इसमें नहीं कर सकते हो। तो मेरे हिसाब से तो ऑप्शन ए के साथ आप जाएं, चीज़ के बदले में, मतलब पैसे के बदले में कोई चीज़, तो उसको कमोडिटी मनी हम कहेंगे। ठीक है, सो राइट आंसर यही होगा। ओके, सो 150 क्वेश्चन हमने कर लिए, आगे के क्वेश्चन जो होंगे हम नेक्स्ट क्लास में डिस्कस करेंगे। 150 के आगे कुछ क्वेश्चंस और हैं, will discuss in next class. तब तक के लिए हमारे संकल्प को, जीतने के संकल्प को, NTSE में सेलेक्ट होने के संकल्प को पूरा करें, सारे संकल्प देखें, एसएसटी अच्छे से करें, कहीं प्रॉब्लम आए तो पूछें। Thank you so much for joining this class.